प्रुष्कार मैं हुआ आकिप जावेद और आप देख रहे हैं तो बहुत समीज़ अभी मैं सारसा जिले के बक्तियारपूर में मौझूद हूँ और यहाँ पर हमारे साथ जो है बहुत सारे बच्चे हैं मैं अभी ग्रिन वेली पब्लिक स्कूल में यहाँ पर मौझूद द्वारा 30-20 मेगा परिक्षा जो लोग दिये थे इसको लेकर कि यह लोग को पुरुष्का दिया गया है यहाँ के बच्चे लगातार किसी ने किसी कमपोटिशन में उतरते रहते हैं और सबसे अच्छी बात इस स्कूल की यही है कि यहाँ जो भी कमपोटिशन होता है इस क हम इस सेन इसकोछ गए थे इग्जाम देने पुप और पो इस लिएक तो एक्जाम देने जाए जाएंगा बच्छा लोग जाएगा तो फिर इसी इसी उज़े से हम आज पुरुषकार हासिल किये हैं क्या लग है कैसी पढ़ाई होती है इसकूल में बहुत यह अच्छी पढ़ाई होता है और मैं यहाँ दो साल से पढ़ता हूं हुश्टैल में रहते हूं और कहा ओर हुआ है इतमादी इतमादी इस अब कौन से जिला पड़ता है खगड़िया पड़ता है पढ़ाई बढ़िया होती है यहां बहुत ही अच्छा होता पढ़ाई अच्छा आज आप दो साल हुआ है और आज आप जो है तीसवी मेगा परिक्षा में पास भी किये हैं और आपको जो जिस तरह से आपके बच्चे लगातार किसी ने किसी एक्जाम में क्वालिफाई हो रहे हैं जी सबसे पहले हम गुड मॉनिंग करना चाहेंगे इस दुबागा टाइम है और हमारे सारे जो डिरेक्टर सर हैं अमदिला सर और सारे स्टाफ जो फैमिली गिन वेली एकेडमी के हैं मैं उनका शुक्रिया रहा करना चाहूँ उन्होंने बहुत मेहनत से बच्चों को कंपिटिशन की तयारी करवाई और जिसका नतीजा यह रहा कि बच्चे उस कंपिटिशन एक्जाम में बैठे और अच्छे नम्बरा जहर किलासे इसके बच्चे फर्स सिकंड ठर्ट प यहां और यही कोशिश हमारे हैं चाले करना चाला हूं कि अला ताला ने में फिर बध्र बढ़ीरे क्या टेडिजन यहीं वण छामिया है यहीृट कर ठेटेंगी बारहें काने करना करना चाहतार में पहरादी करना हूं इससे पहले भी commerce का coaching जब हम यहां पर शुरू किये तो commerce के coaching में जतना भी यहां पर coaching था और सबसे ज्यादा हमारे हमारे coaching के बच्चों ने इस्लामिया है स्कूल टॉप किया चाहिए वो बच्चा पटना में पढ़ रहा हो या भागलपूर ने पढ़ रहा हो लेकिन हमारे coaching का बच्चा जो है सबसे ज्यादा नमबर इस्लामिया है स्कूल में लाया उसके बाद अभी आप देखेंगो आपने आप शुLike करते हैं उसके बाद मैरे मा बाप की दुढा का कि अशर है हमेशा जो है मेरी माँ और मेरे अबु दूआ करते रहते हैं हमारी कामियावी के लिए तो सबसे ज्यादा उन्हीं का असर है उनकी दौहां का असर है कि हम दिन बदिन तरक्टी भी कर रहे हैं अभी देख लिए पिछले साल भी जिलाइसोशेशन का एक्जाम हुआ था उसमें भी हमारे बच्चे टोप किये थे और अभी इस साल भी नो बच्चे हमारे यहां से जो है नो बच्चों ने फाइट किया क्या लग रहा आपको इतना काफी है आपके स्कूल के लिए हर साल और हर जो है चाहे वो मैट्री का रिजल्ट हो या इस तरह से जो भी आता है एक्जामनेशन उसमें हर एक्जाम में गिरिन वेली एकडमी का बच्चा कहीं ने कहीं रिजल तो लाता है वो आप भी देखते होंगे तो हमको लगता कि बहुत बड़ी काम्यावी है और अल्ला तला हमको जो इतने कम समय में आप जो है इतना छोटा से स्कूल से आप शुरू किये थे और लगातार आगे बढ़ते जा रहे हैं कहीं हर कंपटिशन में आपके बच्चे जो है लगातार हिस्सा लेते हैं और आगे बढ़ते हैं आप क्वालीफाई करते हैं बहुत ज्यादा में बच्चों को बनाते हैं और इस तरह का मांड तयार किया जाता है तो यहां के टीचरों को हम देना चाहते हैं कैसा बहुत अच्छा एक्जाम रहा था हम लोग बहुत अच्छे से त्यारी किये थे हमारे सर लोग बहुत अच्छे से त्यारी करवाए थे हमें बहुत खुशी हुई कि आज हम इस मकाम पर पहुंचे हमें इनाम मिला है हमारे सर बहुत अच्छे से हम लोग को पढ़ाते हैं सभी सर बहुत मेहरा से हम. कितने दिन से पढ़ा हो या पर dollar साल से पढ़ा और आज प्रूषकार भी ले लिए स्रिफिकेट भी लिए हैं डाफी कुछ होना भी चाहिए वजय यह है कि लगा तार इनके बच्चे ये स्कूल जब स्टार्ट हुआ था बहुत शोटे से शुरू हुआ था और दीरे दीरे देखते देखते हैं आवास यह गरिं वैली एकेडमी बन गया यह इनको पता ही नहीं चला साती साथ जो है मैं आपको ये भी बता दू कि बच्चों का इतना कॉपरेशन रहता है और बच्चों के ऊपर टीचर का इतना कॉपरेशन रहता है कि जिसके बारे में मैं बता नहीं सकता हूँ जिसका आज परिणाम जो है आपके सामने हैं लगातार किसी न किसी जो है Examination में यहां के बच्चे बैठते रहते हैं और बैहतर यही है कि कंपटिशन में जब बच्चे बैठते हैं तो आगे कि और जाते हैं वही Green Valley Academy ये सिखाता है कि बच्चे जब कंपटिशन में बैठेंगे तो आगे जाएंगे और आगे जाएंगे तो गाउं समाज और जो माबाप का है वो नाम रोशन करेंगे आईसे खबरों देखने के लिए आप परने हमाँ साथ और देखते रहें तब उस नियूज